खबर अंबिकापुर से, जहाँ स्वास्थ्य मंत्री TS Singh Deo का दर्द छलक उठा। कांग्रेस का हाथ अब कंधे पर महसूस नहीं होता, ऐसा कहना है स्वास्थ्य मंत्री TS Singh Deo का। कांग्रेस के साथ हमारा परिवार हर परिस्थितियों में खड़ा रहा। एमपी के मंत्री सिसोदिया के ऑफर पर जब उनसे सवाल किया गया तो मंत्री TS Singh Deo ने कहा, वो मेरे समधी हैं, उनसे लगाव और बढ़ गया है। मैं कभी बीजेपी में शामिल नहीं होऊंगा। मेरे बीजेपी के लोगों से अच्छे संबंध हैं। मेरा विचार, मेरी विचारधारा बीजेपी से मेल नहीं खाती और ऐसे में मैं बीजेपी में शामिल नहीं होऊंगा। लेकिन उनका एक और बयान जहां दर्द छलकता हुआ नजर आ रहा है, उन्होंने कहा कि कांग्रेस का हाथ अब कंधे पर महसूस नहीं होता।
कांग्रेस भी हमारी देखभाल करती थी, हम भी कांग्रेस के नाम पे काम करते थे, हम सब सब मिल के काम करते थे। अभी कुछ दिनों से ज़रूर ऐसा लगता है कि जितना आ, सर पे हाथ या कंधे पे हाथ आ, होना चाहिए वो महसूस नहीं हो रहा, पर वो अपने जगह की बात है। बावजूद इसके मेरा व्यक्तिगत जो विचार है वो भाजपा में सम्मिलित होने का कभी नहीं हो सकता, व्यक्तिगत। हाँ, मेरे समधी हैं, हम लोग के अत्यंत आत्मीय संबंध हैं जो हमेशा बने रहेंगे। पहले वो कांग्रेस में थे, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के साथ वो भाजपा में गए, तो बात आती है आपस में भी कभी कभी बात आती है, महाराज कहाँ आप अभी भी वहाँ हैं कांग्रेस में, देखिए आपके साथ धोखा हो गया, आपको नहीं बनाया मुख्यमंत्री, निर्णय हुआ था वो लागू नहीं हुआ, तो वो बात अपने जगह है। लेकिन मेरा विचार व्यक्तिगत भाजपा के साथ मेल नहीं खाता, वैचारिक कोई दुश्मनी नहीं है, वो तो मेरे समधी हैं, उनके बयान के बाद तो प्रेम और बढ़ जाएगा अगर गुंजाइश है तो, कि उनने मेरे लिए ऐसा सोचा, अपने यहाँ राजनीतिक दल में भी बुलाने का उनने एक तरह से न्योता दिया।
प्रेम प्रेम किसके लिए बढ़ेगा?
प्रेम व्यक्तिगत।
और चलिए इस खबर पर अधिक बातचीत करेंगे। State editor Aditya Namdev ji live हमारे साथ जुड़ गए हैं। आदित्य जी, अधिकतर देखा गया है कि TS Singh Deo के ऐसे ही बयान सामने आ रहे हैं। जब ऐसे बयान सामने आते हैं तो लगता यही है कि अब वो बात नहीं है, और सवाल ये भी खड़ा होता है कि आखिर बाबा के मन में है क्या। जी।
देखिए रितु जी, सबसे बड़ी बात है TS Singh Deo है कौन, पहले आपको मैं बताना चाहूंगा। TS Singh Deo के पिता Madhya Pradesh के अविभाजित Madhya Pradesh के चीफ सेक्रेटरी रह चुके हैं। मां उनकी लंबे समय तक कांग्रेस से जुड़ी रही, मंत्री तक रही। बहन उनकी आशा कुमारी हिमाचल में लंबे समय तक राजनीति करती रही, छह बार की विधायक रही। ऐसे TS Singh Deo अगर ये कह रहे हैं कि कांग्रेस का जो हाथ है उनके कंधे पर महसूस नहीं हो रहा है, मैं तो भाजपा में नहीं जाऊंगा, ना मेरी विचारधारा उससे जुड़ती, लेकिन परिवार कहाँ जाएगा मैं नहीं बता सकता। मतलब बहुत साफ है। इसके पहले एक और बयान आया था उनका कि मैं वोटर की भूमिका पे रहूंगा, मतलब बहुत साफ है, चुनाव नहीं लड़ूंगा, वोट करूंगा, लेकिन मेरा जो भतीजा है, मतलब साफ है जो अभी वहां के जिला पंचायत देखते हैं, वो किस पार्टी में जाएंगे और कहां रहेंगे मैं नहीं बता सकता। ये बहुत सदा हुआ बयान है। मेरे साथ अमित श्रीवास्तव जी हैं, भारत कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, मैं उनसे बातचीत करूंगा।
हम्म।
बाबा की फिर से नाराजगी सामने।
देखिए, बाबा बहुत वरिष्ठ नेता हैं हमारे पार्टी के और आपको मैं बता दूं क्योंकि हम सब कांग्रेस के सदस्य हैं और कांग्रेस देश की सबसे पुरानी पार्टी होने के साथ आज़ादी दिलाने का जिसके पास गौरवपूर्ण इतिहास है। और जैसा आपने भी पूरा बाबा के परिवार की पृष्ठभूमि आपने बताया, मुझे लगता है कि किस संदर्भ में उन्होंने कहा था, क्योंकि लगातार आज हम बजट में आपके यहाँ छः छः सात सात डिबेट।
कांग्रेस का हाथ कंधे पर महसूस नहीं हो रहा, बड़ी बात है अमित जी ना, बड़ी बात।
देखिए आदित्य जी, आपको मैं बता दूं कि देश के अंतिम पंक्ति में बैठे हुए अंतिम व्यक्ति तक, जैसा मैंने आपको कहा कि आज कांग्रेस के कार्यकर्ता गांव-गांव में है और अगर उनके साथ अगर हाथ,
उनके साथ किया हुआ वादा पूरा नहीं हुआ, उनका कहना है।
देखिए वो किस परिप्रेक्ष्य में कह रहे हैं, मैं वो उनका स्टेटमेंट सुन नहीं पाया हूँ, क्योंकि मैंने जैसा अब आपको बताया कि आज छः छः सात सात डिबेट हम दूसरे चैनलों में और आपके यहाँ खुद दो डिबेट हमने आज किया, मैं उस बयान को सुन नहीं पाया हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको आपके माध्यम से कह दूँ कि कांग्रेस का हाथ आम आदमी के साथ अंतिम पंक्ति में बैठे हुए अंतिम व्यक्ति के साथ जब है, तो इतने बड़े वरिष्ठ नेता के विषय में मुझे कुछ कहना, देखिए मैं आपके माध्यम से एक ही चीज कह दूं, I am very too small person to say on this issue.
नाराजगी। मेरे साथ श्रीचंद सुंदरानी जी भी पूर्व विधायक हैं, आप तो TS Singh Deo जी के साथ विधानसभा में भी रहे, साफ कह रहे हैं कांग्रेस का हाथ कंधे पर महसूस नहीं हो रहा है, परिवार कहाँ जाएगा मुझे नहीं पता, मुझे जो कहा गया था वो पूरा नहीं हुआ,
देखिए, बाबा ने सच तो कहा है, कांग्रेस का हाथ उनके सिर पे तो नहीं है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी नहीं आऊंगा ये भी कहा।
नहीं, ठीक बात है, वो एक सीधे साधे सज्जन नेता हैं। मैं उनके साथ पाँच साल विधायक रहा हूँ, उनकी वर्किंग को देखा हूँ, उनके स्वभाव को जानता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं पीड़ा तो है और आज की पीड़ा धीरे धीरे वो पीड़ा
पीड़ा तो भारतीय जनता पार्टी काम नहीं आ रही, लेकिन
भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में भी है वो, हाँ निश्चित रूप से है।
है तो वो है कि उनके भतीजे को ला रहे हैं,
अब वो उच्च स्तरीय बातें हैं और वो मैं मैं उस लेवल का व्यक्ति भी नहीं हूँ, लेकिन आप देखिए
लेकिन विचारधारा मेल नहीं खाती बोल रहे हैं बीजेपी से।
देखिए विचारधारा तो बहुत सारे नेताओं की मेल नहीं खाती थी, लेकिन मैं सभी आज भारतीय जनता पार्टी में आ, आप देखिएगा जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आएंगे बाबा साहब का भी भाजपा के प्रति जो रुख है उसमें नरमी आते जाएगी। आज भी उन्होंने कहा भारतीय जनता पार्टी बड़ा दल है, अच्छा दल है, ये तो कहा है लगा।
ठीक, तो देखिए बड़ी बात कह रहे हैं सुंदरानी साहब की भारतीय जनता पार्टी से बातचीत चल रही है और हो सकता है चुनाव आते आते जैसा उन्होंने उदाहरण दिया, निश्चित तौर पर विमानन मंत्री हैं, उनका भी यही था सिंधिया जी का कि पहले कांग्रेस के साथ थे, लेकिन देखिए चुनाव के वक्त आ गए भारतीय जनता पार्टी के साथ, गवर्नमेंट एमपी में कांग्रेस की बनने के बाद फिर बीजेपी कांग्रेस बीजेपी की सरकार उन्होंने बनाई। तो क्या यही किरदार बाबा निभाएंगे? बाबा की नाराजगी बढ़ते जा रही है, उस नाराजगी का फायदा क्या भारतीय जनता पार्टी उठा पाएगी? ये अपने आप में कई ऐसे सवाल हैं जो समय रहते हो सकता है अगले चार छह महीने में क्लियर हो, लेकिन एक बात बहुत साफ है, बाबा की नाराजगी अब गाहे बगाहे सामने आने लगी है।
के मन में जो भी नाराजगी है वो कहीं ना कहीं झलकने लगी है। बहुत बहुत शुक्रिया आदित्य जी यहाँ पर हमारे साथ जुड़े थे। तो देखिए, स्वास्थ्य मंत्री TS Singh Deo का दर्द छलक उठा जब उन्होंने कहा कि कांग्रेस का हाथ अब कंधे पर महसूस नहीं होता।